ICAI का important update CA exam November 23 student के लिए, सिर्फ और सिर्फ CA exam November 23 student के लिए, वो भी सिर्फ CA intermediate November 23 student के लिए। बाकी स्टूडेंट इस वीडियो को स्किप कर दीजिए। गुड न्यूज है CA intermediate November 23 student के लिए। बहुत स्टूडेंट कंटिन्यूअस इसके रिगार्डिंग में मेरे पास मैसेज कर रहे हैं, तो अपडेट बताने से पहले छोटा सा इन्फॉर्म कर देते हैं। CA intermediate November 23 registration करने का आखिरी डेट 1 मार्च 2023 है। जब आप पेमेंट कर दोगे तो आपको 5 से 7 वर्किंग डेज वेट करना होगा रजिस्ट्रेशन कंफर्म का मेल मैसेज के लिए। जब रजिस्ट्रेशन कंफर्म का मेल मैसेज आ जाएगा, इसके बाद अगेन आपको 5 से 7 दिन वेट करना पड़ सकता है CDS का मेल आने के लिए। पहले रजिस्ट्रेशन कंफर्म का मेल आएगा, इसके बाद CDS का मेल आएगा, इसके बाद ही आप बुक ऑर्डर कर सकते हो। बहुत सारे स्टूडेंट बुक ऑर्डर कर लिए, अभी तक बुक डिलीवर नहीं हुआ, तो अभी बुक डिलीवर भी नहीं होगा, 5 मार्च के बाद डिलीवर होना स्टार्ट होगा। कल मैंने बैड अपडेट के बारे में इन्फॉर्म किया था कि ICAI website पर टेक्निकल ग्लिच हो गया, तो इस वीडियो में इसका सॉल्यूशन बताएंगे। गुड न्यूज आ चुका है सारे स्टूडेंट के लिए जो लोग अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किए या कर रहे थे तो उनको प्रॉब्लम हो रहा था। मैं तो आप लोगों को हेल्प करता ही हूँ, आप लोगों का काम है कि हेल्प करना। इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा CA intermediate November 23 student के साथ। I know कि अभी भी आपके मन में बहुत सारा डाउट होगा, वीडियो को पूरा देख लीजिए, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। वीडियो देखने के बाद अगर आपका डाउट क्लियर नहीं होता है तो आप लोग SSP portal वाले को मेल करोगे या उनसे कांटेक्ट करोगे। सबसे पहले आपको ICAI के ऑफिशियल वेबसाइट पे चलना पड़ेगा। तो चलिए चलते हैं ICAI के ऑफिशियल वेबसाइट पे। जैसे ही आप लोग ICAI के ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे, देखो CA intermediate में रजिस्ट्रेशन कैसे करना, CA intermediate का बुक कैसे ऑर्डर करना, मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मान लो आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हो, बीच में किसी रीजन से आप रुक जाते हो या पेमेंट फेल हो जाता है, तो दोबारा से स्टूडेंट फंक्शन पे क्लिक करना है। सबमिटेड या पेंडिंग एप्लीकेशन जो शो कर रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करते हो आपके सामने न्यू डैशबोर्ड शो करेगा। इसके बाद आपको कोर्स रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही कोर्स रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे देखोगे पेंडिंग एप्लीकेशन शो करेगा, आपको आई या एक्शन बटन पे क्लिक कर देना। इसके बाद आपको CA intermediate में रजिस्ट्रेशन करने का ऑप्शन मिल जाएगा। आप लोगों को नेक्स्ट नेक्स्ट करके यहाँ तक आ जाना। जैसे ही आ जाओगे तो यहाँ पे क्लास 10th का मार्कशीट अपलोड करने का ऑप्शन है, बट क्लास 12th का मार्कशीट अपलोड करने का ऑप्शन नहीं है। स्टूडेंट परेशान हो रहा है कि कैसे अपलोड करें, बिना अपलोड किए हुए नेक्स्ट पेज पे नहीं जा पा रहे हैं। जैसे ही स्टूडेंट 10th का मार्कशीट अपलोड करते हैं, इसके बाद स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे में जो डिटेल होता है उसको फिल करते हैं, सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे क्लास 12th का मार्कशीट को मांगा जा रहा है, बट साइड में देखोगे तो क्लास 12th का मार्कशीट अपलोड करने का ऑप्शन नहीं आता। तो अब इसका क्या सोल्यूशन है, आपको यहाँ पे ऑप्शन पे पास्ट को सेलेक्ट करना है। जैसे ही पास्ट को सेलेक्ट करते हो आपको क्लास 12th का मार्कशीट अपलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। फिर भी नहीं मिलता तो एक दो बार पेज को रिफ्रेश करना, दूसरे ब्राउजर पर ट्राई करना और पास्ट को सेलेक्ट करना, तो आपको क्लास 12th का मार्कशीट अपलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। इस तरीके से आप लोग नेक्स्ट पेज पे चले जाओगे। और डिटेल वीडियो मैंने बना रखा है कि CA intermediate में कैसे रजिस्ट्रेशन करना, CA intermediate का बुक कैसे ऑर्डर करना, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे ही क्लास 12th का मार्कशीट को अपलोड करोगे, स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे आ जाना है। जैसे ही नीचे आओगे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करते हो आप नेक्स्ट पेज पे आ जाओगे। इस वीडियो से अगर आपको हेल्प मिला है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में thank you जरूर बोलिएगा और इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिए CA intermediate student के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाइए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए।